हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। आज हमारी छन छन अपनी नानी के घर से आई हैं। तो देखिए मम्मी जी हमारी welcome कर रही हैं छन छन का। भाभी भी हमारी आई हुई हैं घर। आज हम सब लोग अपने घर पे हैं। बच्चे भी देखिए खेल रहे हैं नानी के साथ, नानी से बातें कर रहे हैं। छन छन अभी अभी आई हैं तो बच्चे छन छन को गोदी खिला रहे हैं और बच्चे डांस भी कर रहे हैं। आज बच्चों को बहुत मस्ती आ रही है, सारे बच्चे डांस कर रहे हैं। ये हमारे देवर के बच्चे हैं तीनों, जो कि बहुत खुश हैं और डांस भी कर रहे हैं। आप सभी लोग देख सकते हैं। और ये हमारी मम्मी के घर पे बन रहा है खाना। हम मम्मी के घर पे हैं अभी। पूड़ियाँ निकल रही हैं गर्मा गर्म। मेहमान आए हुए हैं तो मेहमानों के लिए पूड़ियाँ बनी हैं। सब्जी, चावल सब कुछ बन चुका है। पूड़ी निकलनी रह गई थी तो पूड़ी रात को निकल रही है। ये साढ़े आठ बजे के वीडियो है जो हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। साढ़े आठ बजे पूड़ियाँ बनाई जा रही हैं क्योंकि बच्चों को भूख जल्दी लगती है और बच्चों के लिए हम पूड़ियाँ तैयार कर रहे हैं। तो भाभी हमारी बेल रही हैं और हम पूड़ियाँ निकाल रहे हैं। हम दोनों लोग मिल के पूड़ियाँ बना रहे हैं। पूरा खाना मम्मी ने बनाया है। मम्मी ने पनीर की सब्ज़ी बनाई थी, आलू गोभी की सब्ज़ी बना के रखी है, पुलाव बनाया है, रायता बनाया है। सब कुछ मम्मी ने छः बजे ही बना के रेडी कर दिया था। पूड़ी बनानी रह गई थी। मम्मी ने हमको सुबह सुबह बुलाया था लेकिन हम सुबह नहीं आ पाए थे, हमको देर हो गई थी। अब आए हैं शाम को तो पूड़ियाँ बना रहे हैं हम और भाभी मिलकर दोनों लोग। और अब बच्चे खाना खाने लगे हैं। बच्चों को भूख बहुत तेज़ी से लगी थी तो देखिए बच्चे खाना खा रहे हैं। खाने में पनीर की सब्जी है, आलू गोभी की सूखी सब्जी है, पुलाव है, पूड़ी है, सलाद है। यही खाना बना है। आयुष्मान भी खा रहे हैं। इनको बड़ा मज़ा आ रहा है बच्चों के साथ खाना खा के। बच्चों को दावत खाने का बहुत शौक रहता है, इसलिए इनको पत्तल में खाना दिया गया है। और ये बड़े बच्चे हैं जो थाली में खा रहे हैं। अब हम आ गए हैं सुबह सुबह अपने घर और अपने घर पे हम बनाने जा रहे हैं गाजर का हलवा। आप लोग देख सकते हैं हम गाजर काट रहे हैं। गाजर को हम बड़ा बड़ा कट करके ही बनाएंगे, कद्दूकस नहीं कर रहे हैं। सुबह की साफ़ सफाई भी चल रही है। किचन की हम साफ़ सफाई कर रहे हैं।
आज बिटिया का बर्थडे भी है तो बर्थडे की भी तैयारी करनी है, पूरा खाना भी बनाना है, इसलिए हम जल्दी जल्दी काम में लगे हुए हैं। ये हमारी रैक थी किचन वाली जो हम साफ़ कर रहे हैं। साफ़ करने के बाद अभी हम झाड़ू पोछा करेंगे। झाड़ू पोछा करने के बाद अभी हम नहा लेंगे और नहाने के बाद हम खाने की तैयारी करते हैं। पहले हम दोपहर का खाना बनाएंगे और उसके बाद बर्थडे का खाना बनाएंगे। बच्चे भी हैं तो सबके लिए खाना बनाना रहेगा। अभी हमारा पोछा लग रहा है, घर की साफ़ सफाई हो चुकी है और हमने नहा भी लिया है। नहाने के बाद अब हम ये शाम का खाना है तो हम चार बजे से ही लग गए हैं बनाने, शुरू कर दे रहे हैं खाना। बिटिया का बर्थडे है तो सबसे पहले हम हलवा बना रहे हैं। सुबह सुबह ही हमने पहले हलवा बनाया है और उसके बाद हम आगे का खाना बना रहे हैं फ्रेंड्स। ये अभी हम मटर पनीर की सब्ज़ी बना रहे हैं, क्योंकि अगर हम अभी से खाना बनाना शुरू नहीं करेंगे तो हमको बहुत ज़्यादा लेट हो जाएगा और देर हो जाएगी, क्योंकि हमको अकेले ही सारा काम करना है। इसलिए हम थोड़ा जल्दी जल्दी ही अपना काम निपटाने लगते हैं ताकि हमको देर ना होने पाए। बिटिया का बर्थडे था और बिटिया का मन था कि मौसी नानी लोग भी आएँ, लेकिन मौसी की तबीयत थोड़ा सही नहीं है और नानी जी तो आएंगी, उन्होंने कहा है, फ़ोन किया था कि वो आएंगी, लेकिन मौसी इनकी नहीं आएंगी। उनकी बिटिया भी अभी छोटी है और उसको इधर उधर लेके जाना अच्छा नहीं है, तो इसलिए वो नहीं आएंगी और नानी जी आएंगी इनकी। तो बिटिया बहुत ज़्यादा खुश हैं। आज तो वो गई हैं घूमने पापा के साथ, थोड़ी शॉपिंग भी करनी थी तो वो शॉपिंग करने गई हैं। केक वगैरह अपने मन का लाना चाह रही थी तो अपने मन का केक लेने गई हैं। अभी हम पनीर की सब्ज़ी बना रहे हैं। पनीर की सब्ज़ी बनाने के बाद हमको पुलाव भी बनाना है और रायता बनाएंगे। सारा खाना बना के हम सात बजे तक तैयार कर देंगे। हमने यही सोचा है कि सात बजे तक हमारा पूरा खाना बन जाएगा और हम फ्री हो जाएंगे। फिर उसके बाद बिटिया का केक भी कटवाना रहेगा। कोई भी फंक्शन होता है घर पे, छोटा मोटा फंक्शन होता है तो, तो हम लोगों को बहुत ज़्यादा काम पड़ता है फ्रेंड्स, क्योंकि घर पे और कोई काम करने वाला है नहीं, बच्चे छोटे हैं, जो भी काम रहता है अकेले ही करना पड़ता है। तो इसलिए जल्दी जल्दी ही करने की सोचते हैं कि जल्दी से ही अगर शाम का कोई फंक्शन रहता है तो खाना जल्दी बनाने की सोचते हैं कि तीन बजे से ही हम खाना बनाना स्टार्ट कर दें, ताकि हम पाँच से छः बजे तक बिल्कुल फ्री हो जाएं और अपने आगे की तैयारियां भी अच्छे से कर सकें। अगर हमें खाना बनाने की टेंशन रहेगी तो हम फिर बर्थडे भी अच्छे से सेलिब्रेट नहीं कर पाते हैं, तो इसीलिए हम जल्दी जल्दी से खाना अपना जल्दी बनाना शुरू कर रहे हैं। इस वीडियो में हम आपको कोई रेसिपी नहीं दे रहे हैं, हम आपको सिर्फ यूं ही दिखा रहे हैं। तो आप लोग ये मत समझिएगा कि हम आपको रेसिपी दे रहे हैं, तो रेसिपी हम नहीं देते हैं फ्रेंड्स। आज, आज आपको सिर्फ सेलिब्रेशन ही दिखाएंगे, क्या-क्या हमने काम किए हैं, बर्थडे हमने कैसे सेलिब्रेट किया। तो देखिए ये हमने ऊपर वाले कमरे की सफाई की है और ऊपर ही बर्थडे मनाएंगे, जो कि हमारी स्लेब अभी नई नई पड़ी है। तो बिटिया का बड़ा मन था कि ऊपर नए वाले कमरे में वो अपना बर्थडे मनाएंगी। तो देखिए एक दीवार पे इन्होंने अपना थोड़ा सा डेकोरेट कर लिया है और यहीं पर केक कट जाएगा इनका। मम्मी भी आई है और बहन भी हमारी आई है, तो दोनों लोग आ गई हैं और कोई नहीं आया है। ये बच्चों ने ही डेकोरेट किया है, बच्चों ने सजाया है अच्छे से। और यही सारी जो आपको ये छोटे-छोटे से बच्चियां दिखाई दे रही हैं, इन्होंने ही पूरा सजाया है। ये हमारी बिटिया है जिसका बर्थडे है। आप लोग देख सकते हैं कि बच्चों ने कितना अच्छा डेकोरेट किया है और केक भी आ चुका है इनका। टाइम ज़्यादा हो रहा है, नौ बज चुके हैं, तो इसलिए बच्चों को बहुत जल्दी हो रही है। बच्चे बहुत जिद कर रहे हैं केक जल्दी से कट कराने की, क्योंकि बच्चों को भूख भी लग रही है। बच्चों का मन है जल्दी से केक कट जाए तो फिर उनको खाना भी खिलाया जाए, तो इसलिए हम जल्दी जल्दी से केक कटवा रहे हैं। मम्मी को घर वापस भी जाना है, इसलिए थोड़ा और जल्दी कर रहे हैं। हमने सोचा था कि आठ बजे तक हम केक कटवा देंगे, लेकिन नहीं हो पाया है। नौ बज गया है और अभी केक कटने में लगभग दस से पंद्रह मिनट लग जाएंगे। तो ये समझिए साढ़े नौ तो हमें इसी में लग जाएगा और करीब दस बजे बच्चे खाना खाएंगे। तो बिटिया ने टीका वीका लगवा लिया है और अब बिटिया केक कट करने जा रही है। बहुत खुश हैं, ये अपने मन की ड्रेस लाई थी कल, हमारे साथ गई थी। हम और इनके पापा दोनों लोग गए थे और ये ड्रेस इन्होंने कल खरीदी है, नई ड्रेस है और इनका जूड़ा उड़ा इनकी बड़ी दीदी ने बांधा है, देख सकते हैं आप लोग। इनको थोड़ा शाइनिंग वाली ड्रेस ज़्यादा पसंद आती है तो इन्होंने शाइनिंग वाली ड्रेस ली है। दो ड्रेस इन्होंने खरीदी थी, एक ड्रेस और है इनकी, वो भी शाइनिंग वाली है। तो इन्होंने एक ड्रेस पहनी है और एक रखी हुई है। इनको शाइनिंग वाला कपड़ा बहुत पसंद आता है, जिसमें शाइनिंग होती है वही कपड़ा ये पसंद करती हैं। देखिए इनके पापा भी इनको टीका लगा रहे हैं, सब लोगों ने टीका लगा दिया है और अब ये सब लोग एक दूसरे को केक खिलाएंगे। बहुत अच्छे से बर्थडे सेलिब्रेट किया है सभी ने, सबको बहुत मज़ा आया है।
बच्चे सबसे ज़्यादा खुश हैं क्योंकि बच्चों ने बहुत ज़्यादा मस्ती की है। बच्चे लगभग पाँच बजे से डांस कर रहे हैं, खूब इन्होंने डांस किया है और साउंड भी लगा के रखा था इन्होंने। हमने आपको बिल्कुल भी डांस नहीं दिखाया है फ्रेंड्स, क्योंकि हमें साउंड सुनाना नहीं रहता है आपको, इसीलिए हमने पूरा कट कर दिया है और जो मेन मेन था वही हम आपको दिखा रहे हैं। पूरा ब्लॉग आपके लिए तैयार नहीं किया है क्योंकि पूरे ब्लॉग में म्यूज़िक थी और जहाँ जहाँ थोड़ी म्यूज़िक कम थी हमने वहीं वहीं का सूट लिया है और आपको वही दिखा रहे हैं। तो देखिए बच्चे कितनी मस्ती कर रहे हैं, एक दूसरे के मुंह पे केक लगा रहे हैं, फेस पे केक लगाया जा रहा है एक दूसरे के। ये दादी हैं बिटिया की जो टीका कर रही हैं, ये हमारी चाची सास हैं। और देखिए बिटिया का गिफ्ट, ये देखिए बिटिया को गिफ्ट मिले हैं। तो बिटिया को बहुत जल्दी हो रही है कि अपने गिफ्ट जल्दी से देखें। तो वो इनकी बुआ ने जो इनको गिफ्ट दिया है, ये जल्दी जल्दी से इसको खोल रही हैं देखने के लिए। और इन्होंने इनको दिया है खेलने वाले बॉल जो कि इनकी बुआ ने अपने हाथों से बनाए हैं और ये बिटिया को बहुत ज़्यादा पसंद आया है।